जित हासिल करनी हो तो काबलियत बढ़ाओ किस्मत की रोटी तो कुत्तों को भी नसीब होती है अगर दो लोग में कभी लडाई न हो तो समझ लेना कि रिस्ता दिल से नहीं दिमाग से मिभाया जा रहा है रिस्ते चाहे कितने भी बुरे हो लेकिन कभी भी उन्हें मत तोना क्योंकि पानी चाहे कितना भी गंदा हो प्यास नहीं तो आग तो बुझा ही देता है सुन्दर्ता हो ना हो सादगी होनी चाहिए खुस्बू हो ना हो महक होनी चाहिए रिस्ता हो ना हो बंदगी होनी चाहिए मुलाकात हो ना हो बाते होने चाहिए यू तो उल्जे हैं सबी अपनी अपनी उल्जनों में पर सुलजाने की कोशिस हमेशा होनी चाहिए एक बेहतरिन जिंदगी जीने के लिए ये सविकार करना जरूरी है कि सब कुछ किसी को नहीं मिल सकता दूसरों को क्या करना है या क्या लगता है इसके बारे में परिशान हुई भी न एक दिन गुजारे आपके समस्या है आधी अपने आप ही खत्म हो जाएंगे अगर किसी बच्चे को उपहार न दिया जाए तो वा कुछी समयर होएगा मगर संसकार न दिये जाए तो वा जिंद्गी भर रोएगा जीवन में अगर खुश रहना है तो स्वेम को संत सुरोवर की तरह बनाए जिसमें अगर कोई अंगारा भी फेके तो खुद वा खुद थंडा हो जाए संत रहकर जो छल करे उससे बड़ा कोई शत्र नहीं हो सकता और आपके मोँ पर जो आपकी बुराईया बता दे उससे बड़ा कोई मित्र नहीं हो सकता अगर आप सही हो तो कुछ भी साबित करने की कोशिस मत करो बस सही बने रहो गवाही वक्त खुद दे देगा अच्छे और सच्चे रिस्ते ना तो खरीदे जा सकते हैं ना उधार लिए जा सकते हैं इसलिए उन लोगों को जरूरों महत्वदे जो आपको महत्वदेते हैं चैन से जीने के लिए चार रोटी और दो कपड़े काफी हैं पर बेचैनी से जिनने के लिए चार गाड़ी और दो बंगले भी कम हो हैं मुश्किल नहीं है कुछ दुनिया में तू जरा हिमत तो कर खुआप बदलेंगे हकिकत में तू जरा कोशिस तो कर रास अंगर्स की जो चलता है वही संसार को बदलता है जिसने रातों से ही जंग जीती सुबा सुर्य बन कर वहीं चमकता है